देश मेरा जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त हैं खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बु चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरनी लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गड में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य स सामने आते हैं, उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपालना करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है, महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आजकल फेहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यों काम आ रहा हूँ, महोदय फिर दे तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चित्रों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय आज इन मानवा अधिकारों के कारण, इन आतंक्यों के पंगलों की आखाओं की नाकफनी हसती है, और शहीद हुए हमारे जवानों की आंगन की तुलसीर रोती है, जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना, चिक-चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मां किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे जादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंधे हुए हैं कि अप करना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को यह निर्णे लेना पड़ता है कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे दोशी को लगे या ना लगे परन्तु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी. और महुद है, मानवाधिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नहीं, एक आत्म हत्या है, क्योंकि महुद है, फूल को श्रिंगार दो, ये मुम्किन नहीं, और एक वीर को जनकार दो, ये मुम्किन नहीं, जो हात बांदे सेन के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभाब नहीं, महुद है, आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान, इन आतंकवादियों, इन पत्थरवाजों से डरता है, क्योंकि वो जानता है, कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी, तो अभी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई, तो महुद है, हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है, और महुद है, अपनी नौकरी को बचाने की खातिर, एक जवान आज ये सोचता है, कि चाहे स बुनियाद है अंतरिक सुरक्षा की, और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है, महुद है, जब पुलवाम हमें 44 जवान सहीद हुए, 36 गड़ में 76 जवान सहीद हुए, तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ, प तुम एक अफजल को मारोगे, हर घर से अफजल निकलेगा, तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ, कि उस घर में घुसकर मारेंगे, जिस घर से अफजल निकलेगा, वो कोख नहीं पलने देंगे, जिस कोख से अफजल निकलेगा, उठो देश के वीर जवानों, तुम सिंग बनकर दहार दो, और एक तिरंगा जंडा उसका नहीया के सीने में गार दो. महोदे, अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है, अपने देश की नहीं प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे, अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोज नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं, ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाहला करते हुए, आतंकबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्टा जा है क्योंकि एटम बं से रक्षा के बल एटम बं ही कर सकता है, जै हिंच, जै भारत!